नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आपको दिख रहा है आज का विषय क्या है, hit and run कानून। क्या है दोस्तों hit and run कानून? आपको चारों तरफ अगर दिख रहा होगा आसपास में तो ड्राइवरों की क्या चल रही है दोस्तों, चारों तरफ क्या चल रही है, हड़ताल चल रही है। ड्राइवरों की क्या चल रही है, हड़ताल। तो चारों तरफ ड्राइवरों की क्या चल रही है, हड़ताल, जिसका कारण क्या है दोस्तों, hit and run कानून। तो आज आपको बताते हैं hit and run kanoon kya hai दोस्तों, hit and run kanoon kya hai और क्यों ड्राइवरों को इसके लिए हड़ताल करनी पड़ रही है। दोस्तों बात करें hit and run कानून की, तो दोस्तों भारत सरकार द्वारा एक क्या ऐसा कानून बना दिया गया है। देखिए दोस्तों ये क्या है, ड्राइवरों की हड़ताल चल रही है और भारत सरकार द्वारा क्या हुआ, एक ऐसा कानून बनाया गया है कि अगर driver से क्या हो जाती है, टक्कर हो जाती है किसी की भी और उसमें उसकी मौत हो जाती है किसी की व्यक्ति की, तो driver जो आप उस समय गाड़ी चला रहा था जिसके द्वारा टक्कर होती है उसे 10 साल की सजा होगी और 7 लाख तक का क्या होगा, जुर्माना होगा, चाहे उसकी गलती हो चाहे ना हो। अगर किसी driver द्वारा क्या कर रहा है, कोई driver ट्रक चला रहा है और ट्रक चलाने के दौरान किसी भी गाड़ी से
तो दोस्तों क्या करना होगा, उसे 10 साल की सज़ा होगी और 7 लाख का क्या होगा, जुर्माना होगा। तो ट्रक भाइयों ने क्या किया है, जहाँ तहाँ पर धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और इसका नियम का विरोध कर रहे हैं, क्योंकि truck driver भाइयों का कहना है कि हर बार जो दुर्घटना होती है वो हमारी गलती से नहीं होती, किसी दूसरे की गलती से भी क्या हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है। तो अगर बात करें भारत में छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, जगह जगह क्या चल रहा है, इसके खिलाफ धरना प्रदर्शन चल रहा है। और दोस्तों सरकार का कहना है कि truck driver भाई क्या करते हैं कि वो एक्सीडेंट करने के बाद वहाँ से उतर कर भाग जाते हैं, जबकि driver भाइयों का कहना है कि अगर हम वहाँ से उतर कर नहीं भागें तो पब्लिक क्या करेगी, हमें पीटेगी। लेकिन दोस्तों यहाँ सरकार का भी की बात भी कुछ हद तक सही है और कुछ हद तक driver भाइयों की भी बात सही है। अगर दोस्तों हम यहाँ बात करें किसकी, रन hit and run कानून की, तो hit and run कानून दोस्तों क्या है कि सरकार द्वारा क्या एक मसौदा लाया गया है, एक कानून लाया गया है, जिसमें क्या है कि अगर आप एक truck driver द्वारा या किसी भी गाड़ी driver द्वारा किसी को भी टक्कर मार दी जाती है और उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसमें क्या होता है दोस्तों, 10 लाख का जुर्माना मिलता है। अब देखिए आपको ये सामने गैस का सिलेंडर दिख का ट्रक दिख रहा है दोस्तों, पूरे देश में आपको क्या पड़ती है, प्रतिदिन घरों में क्या पड़ती है, गैस सिलेंडर की ज़रूरत पड़ती है। और दोस्तों अगर driver भाइयों ने हड़ताल कर दी तो हमारे सामने सिलेंडर की एक बड़ी समस्या बनने वाली है। तो दोस्तों हमें क्या करना है, हमें सरकार और driver भाइयों को जल्दी क्या करना चाहिए, सुलह करके इसका समाधान करना चाहिए, क्योंकि ये हमारी डेली की आवश्यकता है। अगर driver भाई हड़ताल करेंगे तो ट्रांसपोर्टेशन की समस्या होगी और गैस सिलेंडर हमारे घरों तक आसानी से नहीं पहुँच पाएँगे और भारत के प्रत्येक कोने तक गैस सिलेंडर पहुँचाना भी बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, सरकार और driver भाइयों को जल्दी से जल्दी क्या करना चाहिए, इसका हल निकालना चाहिए। आप देख रहे हैं सामने ट्रक में क्या ये एलपीजी गैस के सिलेंडर भरे हुए हैं। अब दोस्तों बात करें गाँव में, तो गाँव में तो लोग क्या करते हैं कि भोजन जो है चूल्हे पे बना लेते हैं, लेकिन शहरों में दोस्तों गैस सिलेंडरों के द्वारा ही क्या करते हैं, गैस पर भोजन बनाया जाता है। तो दोस्तों अगर ये ट्रांसपोर्ट की समस्या आती है, truck driver भाई हड़ताल करते हैं, तो शहरों में क्या बनने वाली है, गैस सिलेंडर की, एलपीजी गैस की क्या समस्या बनने वाली है। तो सरकार को क्या करना चाहिए, इस पर संज्ञान लेकर दोस्तों और जल्दी से जल्दी समस्या का समाधान करना चाहिए, क्योंकि धीरे-धीरे अगर सभी ट्रांसपोर्टेशन के साधन बंद हो जाएँगे तो दोस्तों एलपीजी के साथ-साथ अनेक चीज़ों में भी हमें समस्या आएगी। अब आगे देखिए दोस्तों, ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये गन्ने का ट्रक है। अगर बात करें गन्ने की तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है गन्ने का और चीनी का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है महाराष्ट्र में, जबकि हमारे डेली यूज में चीनी की खपत बहुत है। और डेली क्या होता है कि दोस्तों चाय में हम प्रत्येक घर में क्या शुगर चीनी ज़रूर प्रयोग की जाती है, गुड़ ज़रूर प्रयोग किया जाता है, और वो किसका बनता है, गन्ने का। तो दोस्तों जब गन्ने किसान के लिए ट्रांसपोर्ट का साधन ट्रक है जो चीनी मिल तक क्या करता है, गन्ने को ले जाता है। अगर ये truck driver भाई क्या कर देंगे, हड़ताल कर देंगे, तो दोस्तों क्या है कि किसान का गन्ना खेत में ही रह जाएगा और जो खेत में रह जाएगा तो उससे क्या होगा, किसान को भी काफ़ी नुकसान होगा। अगली फसल बोने के लिए क्या होगा, उसकी लेट हो जाएगा। तो दोस्तों अगली फसल बोने के लिए लेट हो जाएगा और जो उसकी पेड़ी होगी वो भी लेट फसल कटने के कारण क्या हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी। अगर लंबे समय तक किसान अपने खेत में क्या रखता है, फसल को खड़ी रखता है, तो उसके गन्ने का भी वजन गिर जाएगा। आपको सामने ट्रक में लोडेड गन्ना दिख रहा है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में ज़्यादातर जितनी भी चीनी मिलें हैं वो वेस्ट यूपी में उपस्थित हैं। और बात करें चीनी मिलों की तो दोस्तों गन्ना जो खेतों से जाता है चीनी मिलों में, वो किसके द्वारा जाता है, ट्रकों के द्वारा। तो दोस्तों अभी क्या ट्रक भाइयों की हड़ताल चल रही है, तो हड़ताल चल रही है। तो दोस्तों आगे आने वाले समय में अगर इसका समाधान नहीं निकला गया तो किसानों के लिए और सरकार के लिए ये बहुत ही क्या समस्या बन सकती है दोस्तों, क्योंकि चीनी बनती है और चीनी का ट्रांसपोर्ट भी पूरे भारत में किसके द्वारा होता है, ट्रकों के द्वारा होता है। तो दोस्तों चीनी क्या हमारे डेली यूज में प्रयोग होने वाली क्या है, आवश्यक वस्तु है। तो दोस्तों इसके लिए क्या करना चाहिए, इसका समाधान सरकार को जल्दी ही निकालना चाहिए दोस्तों। अब दोस्तों अगर आगे आपको बात करें, दिखाएँ इसके अलावा और क्या-क्या चीज़ें आगे बात करें, देखिए दोस्तों ये केले का ट्रक है। अगर केले की बात करें तो भारत में केले का सबसे ज़्यादा उत्पादन कहाँ होता है दोस्तों, तमिलनाडु में होता है। लेकिन अगर हम बात करें केले की तो डेली हमारे घरों में यूज में और पूजा में डेली केले का यूज होता है। लेकिन सबसे हमें इतना हर जगह केले का उत्पादन ना होने के कारण हमें कहाँ से मंगाना पड़ता है, तमिलनाडु से केले को मंगाना पड़ता है। और आवश्यकता के अनुसार ट्रक भर के ट्रांसपोर्ट की सुविधा के अनुसार जितनी रिक्वायरमेंट होती है जगह जगह एरिया में तमिलनाडु से क्या कर दिया जाता है, केले को पहुँचा दिया जाता है। क्योंकि दोस्तों केला एक ऐसा फल है कि जो फल होते हैं दोस्तों वो क्या होते हैं, बहुत ही उनकी सेल्फ लाइफ कम होती है। अगर किसान को ट्रांसपोर्टेशन के साधन नहीं मिलेंगे तो उसका फल क्या हो जाएंगे, ख़राब हो जाएंगे। तो इसीलिए क्या करते हैं किसान उसे कच्चा हार्वेस्ट करते हैं। आपको हरा हरा केला दिखाई दे रहा होगा और कच्चा हार्वेस्ट करने के बाद जगह जगह क्या करते हैं, उसे ट्रांसपोर्ट कर देते हैं उसकी रिक्वायरमेंट के अनुसार। और दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अच्छा स्टोरेज ना होने के कारण किसान के पास 40 से पचास चालीस परसेंट फल जो हैं हर साल वो ख़राब हो जाते हैं और सब्जियों का भी क्या होता है, बड़ी मात्रा में दोस्तों नुकसान होता है। तो क्या करना चाहिए सरकार को, इसका समाधान जल्दी से जल्दी निकालना चाहिए जिससे कि किसान का फसल को भी नुकसान ना हो। आगे देखिए दोस्तों, यह आपको दिख रहा है सेब। अगर सेब की बात करें तो जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में क्या होता है, सेब का अधिक उत्पादन होता है। लेकिन दोस्तों भारत के प्रत्येक कोने में ट्रांसपोर्ट किसके द्वारा होता है, ट्रकों के द्वारा होता है और ट्रकों के द्वारा होता है और सेब की बड़ी मात्रा में रिक्वायरमेंट होती है। दोस्तों प्रोडक्शन हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर में ज़्यादा होने के कारण किसान क्या करते हैं, केवल जम्मू कश्मीर और हिमाचल में इसकी खपत नहीं हो सकती, पूरे भारत में रिक्वायरमेंट के अनुसार इसे ट्रांसपोर्ट को ट्रकों के द्वारा पहुंचाया जाता है। अगर दोस्तों ट्रक भाई driver भाई क्या करते हैं, हड़ताल करते रहते हैं तो किसानों का फल भी क्या होगा, वो अपने गार्डन में ही सड़ जाएगा और जगह जगह क्या हो जाएगी दोस्तों, फलों की क्या हो जाएगी, कमी हो जाएगी। तो दोस्तों सेब को क्या करना, सेब का नुकसान भी काफ़ी हो सकता है क्योंकि लंबे समय तक स्टोरेज हम इसे नहीं कर सकते। लंबे समय तक फलों को स्टोरेज करेंगे तो ये ख़राब हो जाएंगी और प्रोसेसिंग इंडस्ट्री भी जो हमारे देश में है वो मोस्टली तीन परसेंट ही है। तो ज़्यादातर फलों का क्या कर सकते हैं हम, प्रोसेसिंग भी नहीं कर सकते। तो किसान डायरेक्टली क्या करता है, फलों को मंडी में भेज देता है। तो दोस्तों ये समस्या बन सकती है। आगे देखिए आपको दिखा रहा हूँ मैं, ये जो ट्रक आपको दिखाई दे रहा है आलू का ट्रक है और आलू का जो अधिकांश प्रोडक्शन होता है वो कहाँ होता है दोस्तों, उत्तर प्रदेश में होता है। तो दोस्तों उत्तर प्रदेश में आलू का सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन होता है। आलू हमारे घरों में डेली यूज होने वाली सब्जी है, अधिकांश सब्जियों में यूज होता है। आलू की पकौड़ियाँ बनाते हैं या आलू के पकौड़े बनाते हैं, आलू की अनेक सब्जियां बनाते हैं, कचौरी बनती है। तो दोस्तों जहाँ भी कहीं यूज होता है, मतलब मेरा कहने का मतलब ये है प्रत्येक घर में डेली कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आलू का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों आलू का प्रोडक्शन सबसे ज़्यादा उत्तर प्रदेश में होता है और उत्तर प्रदेश से भारत के कोने कोने तक पहुँचाने के लिए क्या करते हैं, ट्रकों का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों अगर truck driver भाई इससे हड़ताल कर देते हैं तो क्या आलू की एक समस्या भी हमारे सामने बन सकती है, सब्जी की समस्या बन सकती है। और दोस्तों आलू क्या है, आलू को स्टोरेज करने के लिए एक अच्छे टेम्परेचर की आवश्यकता होती है। अगर ज़्यादा ठंडे टेम्परेचर में आलू को स्टोरेज कर दिया तो इसमें चिलिंग इंजरी हो जाती है, आलू क्या हो जाता है, सड़ जाता है। तो इसीलिए क्या करते हैं हम इसे जगह जगह क्या कर सकते हैं, रिक्वायरमेंट के अनुसार क्या करते हैं, ट्रांसपोर्ट कर देते हैं, जिससे कि किसान का आलू ख़राब ना हो और उसे समय से क्या मिल सके, अच्छा पैसा मिल सके। अगर दोस्तों बात करें, आपको सामने आलू की लोडेड गाड़ी दिखाई दे रही है। दोस्तों कुछ भारत के राज्य ऐसे हैं, ऐसे केरल, वहाँ आलू का प्रोडक्शन बिल्कुल नहीं होता, तो वहाँ क्या हड़ताल करने से आलू की समस्या बन सकती है। दोस्तों आगे बात करें प्याज की, प्याज आपको दिख रहा है महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है और प्याज भी हमारे घरों में क्या होती है, डेली थोड़े ना थोड़े रूप में क्या होती है, रिक्वायरमेंट होती है। आप चाहे सब्जी का छोंक लगाते हो या पकौड़ी बनाते हो, कोई भी मसालेदार सब्जियाँ बनाती हो, आपको चिकन बनाते हो या मीट बनाते हो, आपको प्याज की रिक्वायरमेंट डेली होती है। तो दोस्तों भारत के हर क्षेत्र में क्या प्याज का उत्पादन नहीं होता, मोस्टली अधिकांश कहाँ होता है, महाराष्ट्र में होता है। तो जगह जगह भारत के प्रत्येक कोने में प्याज को पहुँचाने के लिए जो ट्रांसपोर्ट के लिए प्रयोग किया जाता है वो क्या कहता है, ट्रकों का, गाड़ियों का प्रयोग किया जाता है। लेकिन दोस्तों अगर truck driver भाई हमारे क्या करते हैं, लंबे समय तक हड़ताल करते हैं, तो दोस्तों आपके सामने, हमारे सामने और सभी देशवासियों के सामने सब्जी की भीषण समस्या बन सकती है और प्याज की समस्या भी बन सकती है। तो दोस्तों जिससे क्या होगा, हमारा तो नुकसान होगा ही, हमें तो पूर्ति होगी नहीं, इसके साथ साथ किसानों को भी बहुत अधिक नुकसान होगा। तो इसका समाधान दोस्तों जल्दी से जल्दी निकाला जाना चाहिए। दोस्तों अगर बात करें सख्त कानून क्यों किया सरकार ने, तो, तो सरकार का कहना है कि ट्रक ड्राइवरों द्वारा कभी भी अगर किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो जाता है तो वो क्या करते हैं दोस्तों, ट्रकों को छोड़कर भाग जाते हैं। ठीक है, सरकार का कहना है कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार पचास हज़ार लोगों का प्रति हर बार क्या होता है, एक्सीडेंट से मौत हो जाती है और truck driver क्या करते हैं, उनका एक्सीडेंट करने के बाद वहाँ से भाग जाते हैं। इसीलिए सरकार का कहना है कि हम इसीलिए क्या है सख्त कानून लाए हैं। लेकिन दोस्तों अगर बात करें truck driver भाइयों का कहना है कि अगर हम वहाँ रुकते हैं तो भीड़ क्या करेगी, जनता हम पर हमला कर देती है और इसीलिए क्या करते हैं, हमें भागना पड़ता है। हर बार हमारी गलती नहीं होती, कभी-कभी हम सही से ट्रक गाड़ी चला रहे होते हैं और बाहर का व्यक्ति क्या करता है, बाहर के व्यक्ति की गलती से क्या हो जाती है, दुर्घटना हो जाती है। तो truck driver भाइयों का कहना है कि जल्दी से जल्दी इसका समाधान निकाला जाए और ये जो सरकार द्वारा नियम लाया गया है जिसमें क्या है कि दस साल की सज़ा, अगर किसी truck driver द्वारा कोई एक्सीडेंट हो जाता है तो दस साल की सज़ा और सात लाख का जुर्माना है। लेकिन सरकार का कहना है कि इसमें कुछ रियायत भी दी गई है कि अगर truck driver भाई की गलती से क्या होता है, एक्सीडेंट होता है तो दस साल की सज़ा और सात लाख का जुर्माना है। और अगर truck driver भाई की गलती नहीं है, सामने वाले व्यक्ति की गलती है, तो पाँच साल की सज़ा का प्रावधान इसमें किया गया है। लेकिन दोस्तों truck driver भाइयों का कहना है कि अगर गलती भी truck driver भाई की नहीं होगी तो फिर भी क्या है, उसे पाँच साल की सज़ा का प्रावधान दिया गया है, जो गलत है। इसी बात का विरोध कौन कर रहे हैं, truck driver भाई अपने कर रहे हैं। तो दोस्तों क्या होता है कि सरकारी आंकड़ों के अनुसार तो पचास हज़ार लोग हर साल hit and run के कारण मर जाते हैं, लेकिन ये आंकड़ा क्या हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है। सर्दियों में तो बहुत बड़ी संख्या में पार कर जाता है। तो दोस्तों क्या है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, यूपी जगह जगह क्या चल रहा है दोस्तों, इसका विरोध चल रहा है और hit and run कानून को वापस लेने के लिए क्या कर रहे हैं, कह रहे हैं। तो मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र जहाँ तहाँ से क्या होता है, एक दूसरी जगह फलों सब्जियों का और अनेक प्रोडक्ट का क्या होता है, ट्रांसपोर्ट होता है। तो दोस्तों अगर ये truck driver भाई हड़ताल पर बने रहते हैं। तो दोस्तों जगह जगह क्या अनेक सामानों की क्या आ सकती है, समस्या आ सकती है, सब्जियों की, फलों की, या अनेक रॉ मटेरियल होते हैं जो जगह जगह से जगह जगह पर क्या किए जाते हैं, भारत के अनेक कोने तक ट्रांसपोर्ट किए जाते हैं, तो उसकी समस्या बन सकती है। तो दोस्तों क्या है कि जल्दी से जल्दी क्या करना चाहिए, सरकार को इसका समाधान निकालना चाहिए और truck driver भाइयों को क्या करना चाहिए, दोनों को मिलकर इसका समाधान निकालना चाहिए। क्योंकि दोस्तों truck driver भाई क्या है कि दिन रात बेचारे मेहनत करते हैं, दिन रात मेहनत करने के बाद कभी कभी उन्हें अच्छे से पेमेंट भी टाइम से नहीं मिल पाता और कभी कभी चौबीस घंटे अड़तालीस घंटे तक क्या चलते हैं, अपनी गाड़ियाँ चलाते हैं। तो दोस्तों सरकार को भी इस पर ज़रूर विचार करना चाहिए और कितनी कठिन परिस्थिति में वो क्या करते हैं, अपने परिवार का पालन पोषण करते हैं। तो दोस्तों अब देखिए दोनों को मिल बांट कर क्या करना चाहिए, इसका समाधान निकालना चाहिए। तो दोस्तों आपको ये हमारी जानकारी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताएं। नई नई जानकारी पाने के लिए, अपडेट पाने के लिए हमारे ट्रिपल आर agriwill चैनल को क्या करें, सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत।